दोस्तों, चीन की तरफ से Pakistan के ऊपर अब तक की सबसे शर्मनाक टिप्पणी आई है, जिसमें China ने गुस्सा होते हुए Pakistan से बोला है कि अगर Pakistan की एजेंसियां और Pakistan की आर्मी कैपेबल नहीं है बस में हुए धमाकों की इन्वेस्टिगेशन करने के लिए, तो हमारी मिसाइलें तैयार है Pakistan के ऊपर बॉम्ब करने के लिए। देखिए दोस्तों ये वीडियो।
ख़त्म हो जाता है। समंदरों से गहरी, पहाड़ों से ऊंची और वो जो शहद से मीठी थी दोस्ती China और Pakistan की, उसी दोस्ती के ऊपर अब China से जो उसका चीन का एफिलिएटेड मीडिया है वो क्या ट्वीट कर रहा है वो मैं आपको दिखाई देती हूँ। ये वो उन्होंने ये ट्वीट की है कि ये जो वाक़या है इसकी अगर अभी तक मुजरिमान नहीं पकड़े गए और पकड़े जाएंगे, लेकिन अगर फ़र्ज़ कीजिए नहीं पकड़े जा रहे, वो Pakistan से कह रहे हैं, तो हमें बताइए कि हम अपने मिसाइल जो है वो इस्तेमाल कर लेते हैं इसके लिए। China का, China से एफिलिएटेड मीडिया जो है वो ये क्या क्या हुआ, तो उस वक्त भी क्या हुआ, खबर आई हुकूमत की तरफ से, क्या कहा जा रहा है, ये तो गैस लीकेज का मामला है। मतलब इतनी बड़ी, आप इतने बड़े वाक़े को एकदम उसके ऊपर पर्दा डालने के लिए कह देंगे कि गैस लीकेज का तो वो ख़त्म हो जाएगा। देखें वो ऐसा तो नहीं होगा ना, ख़त्म तो नहीं होगा। अगर किसी दूसरे मुल्क का मामला है वो तो नहीं छोड़ेगा। हाँ, हमारे अपने अगर सिर्फ लोग होते तो हम उसको कह के वो ख़त्म भी हो चुका होता, बेचारे क्या रुल जाते, वो कहते नहीं हुकूमत अगर कह देती, अगर आपकी रियासत और हुकूमत ऐसे हमारे मुल्क में कह दे कि नहीं ये है तो किसी की क्या मजाल है। बेशक मीडिया उसको दिखाता रहे कि इसमें ये भी ये भी है, लेकिन अगर फ़ैसला हो जाए तो फिर तो नहीं। लेकिन मामला क्या है, दूसरे मुल्क के शहरियों का, China के शहरियों का, चीन के शहरियों का। तो जब आपने गैस लीकेज का मामला निकाला तो देखा कितना ज़्यादा उधर से रिएक्शन आया और फिर ये चीज़ वापस लेनी पड़ी। और फिर उसके बाद जो है वो कहा गया, यहाँ तक यहाँ तक मैं पढ़ी थी और सुनने को मिला कि जो ये जो बस है दरअसल नहीं, वो कोई धमाका नहीं हुआ, वो कोई खुदकुश धमाका भी नहीं था, वो कोई बम धमाका भी नहीं था, वो तो बस गिरी है। तीसरी बात जो मुझे पढ़ने को मिली वो ये थी कि उसके मुतालिक मुझे ट्वीट्स भी मिल रही हैं, देख रही हूँ, और वो ये कहा जा रहा है कि नहीं धमाका हुआ है, वो खुद कुछ धमाका था या बम का धमाका था, लेकिन उससे कुछ नहीं हुआ था, ये बस तो वो ड्राइवर संभाल नहीं पाया तो इसलिए बाद में बस जाके नीचे गिरी है। रिज़ल्ट इसका ये है कि उनके नौ लोग मर गए हैं, जितने भी टोटल जितने भी लोग जो हैं इसमें, और Pakistan के भी जो हैं तीन शहरी जो हैं उसमें जाँ बहक हुए हैं। इसके बाद ये असल में रिज़ल्ट है, इसके ऊपर आपने बात करनी है। ये सिर्फ Pakistan के अंदर का मामला तो है नहीं कि इस पर इस तरीके से पर्दा डाल दिया जाए, लेकिन वही बच्चों की तरह जो है कोई ऐसा वाक़या हो जाए उसके ऊपर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है।
दोस्तों, China Pakistan के ऊपर इस वजह से गुस्सा है कि Pakistan ने जब 14 जुलाई को ये बम हमला हुआ तब लगातार China को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करी। पहले Pakistan बोला कि अरे ये तो गैस में रिसाव था जिस वजह से ब्लास्ट हो गया बस में। उसके बाद Pakistan बोला कि ड्राइवर को झपकी आ गई थी। उसके बाद जैसे ही China का डंडा पड़ा, प्रेशर पड़ा, तो फिर Pakistan ने बोला हम इन्वेस्टिगेट करेंगे, यह कोई अंदरूनी मामला नहीं है। यानी कि एक तरह से उन्होंने बोला कि ये एक टेररिस्ट अटैक है। उसके बाद China ने फिर Pakistan की खिल्ली उड़ाई और बिना Pakistan की परमिशन के अपनी इन्वेस्टिगेशन टीम Pakistan भेज डाली, बिना Pakistan की परमिशन के कि हमारी इन्वेस्टिगेशन टीम यह जांच करेगी। जाने तो भाई Pakistan की इन्वेस्टिगेशन टीम में इतनी कैपेबिलिटीज़ ही नहीं है। उसके दो दिन बाद दोस्तों global times ने, जो China की सीसीपी का माउथ पीस है, उसने उसका जो एडिटर है hu Jiang, उसने तो दो कदम आगे जाते हुए Pakistan की आर्मी और Pakistan की आईएसआई की खिल्ली भी उड़ाई। उसके अलावा Pakistan की जो संप्रभुता है उसका भी मजाक बना के रख दिया। Hu Jiang बोलता है कि अगर Pakistan की आईएसआई, Pakistan की एजेंसियां कैपेबल नहीं है, यानी कि एजेंसियां क्या हुई, आईएसआई और सेना ही हुई, अगर वो कैपेबल नहीं है, ये कितनी शर्मनाक बात है कि अगर वो कैपेबल नहीं है, अगर वो इन्वेस्टिगेशन नहीं कर पा रही है, तो हमें बोलो हमारी मिसाइलें तैयार है। मतलब उसने ये भी नहीं बोला कि अगर आपकी एजेंसियां कैपेबल नहीं है तो हमारी एजेंसियां ये काम करेगी। वो तो अब सीधा बोल रहा Pakistan के ऊपर हमला करने के लिए। वो देश जो Pakistan खुद बोलता है कि हमारा भरोसेमंद देश है, हमें बुरे वक्त में हमारी मदद करता है, अब वही देश सीधा सीधा Pakistan जो एक सॉवरेन कंट्री है उसके अंदर वो बम डालने की बातें बोल रहा। यानी कि Pakistan को हम बोल रहे थे सैटेलाइट स्टेट है, सैटेलाइट स्टेट है, वो तो एक तरह से Pakistan को गुलाम देश की तरह बिहेव कर रहा है कि हम बम मार देंगे, एक न्यूक्लियर कंट्री में बम मार देंगे। कितनी शर्म की बात है दोस्तों कि Pakistan सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तान को डिफीट करने के लिए कि हिंदुस्तान को हरा दे हम, इतनी ह्यूमिलिएशन भी झेलता है। ये बम हमला जो हुआ इसकी वजह से दोस्तों कहीं ना कहीं China के भी होश ठिकाने आ चुके हैं, क्योंकि कई दिन से जैसे भारत की परियोजनाएं अफ़गानिस्तान में दोस्तों बर्बाद हो रही, taliban उनको निशाना बना रहा, उसके बावजूद भी China बोल रहा है कि taliban हमारा मित्र है। तो एक बहुत ही जो अफ़गान के एक डिप्लोमेट है भारत में, उसमें अफ़गानिस्तान के जो डिप्लोमेट है, तो भारतीय संवाददाता ने उनसे एक सवाल किया कि China taliban को अपना दोस्त बोल रहा है, इस पर आपका क्या रद्द अमल है? तो उन्होंने बड़ी ही खूबसूरत बात बोली। उन्होंने बोला दोस्तों कि रशिया ने एक बार हमारा स्वाद चख लिया, हमारी दोस्ती का स्वाद चख लिया, अमेरिका ने भी चख लिया, तो एक मौका चीन को भी मिलना चाहिए हमारी दोस्ती का। दोस्तों China को China को वाकई में यहाँ आना चाहिए और ये मवाद जब China के अंदर अच्छे से जाएगा ना, तो China जो ये डबल गेम खेल रहा है ना Pakistan के साथ मिलके भारत के साथ, China के भी होश ठिकाने आ जाएंगे।
पर इन सब के बीच में इस प्रकार से पाकिस्तान की इंटेलिजेंस इदारों की अपमान करते हुए, उनकी इंसल्ट करते हुए पाकिस्तान के अंदर ही जो एक न्यूक्लियर कंट्री है उसके अंदर ही बम मारने की बात बोलना, ये पाकिस्तान के लिए काफ़ी शर्मनाक है। और चीन का वो व्यवहार दिखाता है कि वो पाकिस्तान को क्या समझता है, पाकिस्तान के लोगों को क्या समझता है। Hu Xian ने जैसे ही ये ट्वीट किया, पाकिस्तानी पहुंच गए उसके ट्विटर अकाउंट पर और बोलने लग गए कि आपको थोड़ा शांति रखनी चाहिए, हम ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं और हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियां काम कर रही है। बड़े ही शर्म की बात है दोस्तों कि अब पाकिस्तान के हम अंदर ही चाइना भी बम हमले की बात बोल रहा है। दोस्तों, चाइना का रेडिकल इस्लाम के प्रति एक ही नज़रिया है, वो सबको एक ही चट्टे बट्टे का हिस्सा मानता है।